हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक ऐसी मोटिवेशन स्टोरी के बारे में। आप तो जानते ही हैं ना, गौतम बुद्ध। गौतम बुद्ध के जब भी हम किस्से सुनते हैं, हमें वो इतने मोटिवेट करते हैं कि अगर हम कहीं पर रुक गए हैं, कहते हैं ना कि जब इंसान सफलता की सीढ़ी पर चढ़ता है और मेहनत और सब्र का तालमेल एक सा होता है। इसी पर आज ये पूरी कहानी है। जो इंसान मेहनत करता है उसको सब्र भी करना पड़ता है और जो सब्र करता है उसको फल ज़रूर मिलता है। बस करना क्या होता है, सब्र और दोनों के जो तालमेल को बैलेंस बनाने के लिए हमें कुछ मेहनत करनी पड़ती है। अब बात आ गई है ना कि सब्र और मेहनत, ये दोनों चीज़ें कितनी ज़रूरी हैं। चलिए मैं आपको एक कहानी के ज़रिए ये समझाती हूँ। दोस्तों, ज़िंदगी में सफल होने के लिए हम कई कोशिशें करते हैं, लगातार हाथ पैर मारते हैं, लेकिन जो एक चीज़ हमसे नहीं होती वो है सब्र। जी हाँ दोस्तों, अगर हम मेहनत के साथ साथ थोड़े से सब्र को भी शामिल कर लें तो हमारा कोई भी काम बड़ी आसानी से पूरा हो जाएगा। तो चलिए आज इसी मेहनत और सब्र के मेल जोल की गौतम बुद्ध से जुड़ी एक कहानी आपको सुनाते हैं। दोस्तों, एक बार गौतम बुद्ध अपने शिष्यों साथियों के साथ किसी गांव में उपदेश देने जा रहे थे। उस गांव से पहले ही रास्ते में उन लोगों को जगह-जगह बहुत सारे गड्ढे खुदे हुए दिखाई पड़े। ये देखकर बुद्ध के एक शिष्य ने उनसे पूछा, आखिर इस तरह एक ही रास्ते पर इतने सारे गड्ढे खुदे होने का क्या मतलब है? शिष्य के इस सवाल पर बुद्ध बोले, किसी ने पानी की तलाश में थोड़ी-थोड़ी दूरी पर ही इतने सारे गड्ढे खोदे हैं, लेकिन अगर वो सब्र के साथ एक ही जगह पर गड्ढा खोदता तो उसे वहीं पर पानी मिल जाता, लेकिन उससे सब्र नहीं हुआ, इसलिए वह हर थोड़ी दूर पर गड्ढा खोदता और पानी ना मिलने पर दूसरा गड्ढा खोदना शुरू कर देता, जिस वजह से ही इस रास्ते का ये हाल हुआ है। इसलिए हमें मेहनत करने के साथ सब्र भी रखना चाहिए। इन दोनों के मेल जोल से सारे काम आसानी से हो जाते हैं। तो दोस्तों, मेहनत और सब्र के मेल जोल की ये कहानी आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आप भी जी तोड़ मेहनत करते हैं लेकिन उसका रिजल्ट आपको नहीं मिल रहा तो बस थोड़ा सा सब्र रखें, आपकी मेहनत एक दिन ज़रूर रंग लाएगी। वरना आप भी गड्ढे तो खोद लेंगे लेकिन आपको भी पानी नहीं मिलेगा। पानी पाने के लिए सब्र रखना ही पड़ेगा। चलिए दोस्तों, अब मैं चलती हूँ, आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक अपना ख्याल रखें, खुश रहें। धन्यवाद।